Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. आज इस चैनल में आपके लिए sleeve डिज़ाइनिंग जो जाली वाला बहुत ही आसान तरीके से दिखाने लगे हैं कि किस तरह से हम अपने बाजू की डिज़ाइनिंग बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले आपने अपने बाजू की कटिंग करनी है। करने के बाद आपने एक एक्स्ट्रा कागज़ लेना है फोर इंच का। हम अपना पूरा पैटर्न जो है वो चार इंच पर ही बनाएंगे और कागज़ के कपड़े पर, यानी कपड़े पर नहीं बनाएंगे, कागज़ पर तैयार करेंगे। अब आपने एक पीस लेना है डेढ़ इंच का और एक हाफ़ इंच का चौड़ाई लंबाई इसकी उतार के उसको गोल सी एक पत्ती तैयार करें। अब इस पत्ती को आप अपने कागज़ पर तैयार करें, जैसा कि हमने आपको कागज़ की डिज़ाइन चौड़ाई और लंबाई आपको दिखाई है, उसी तरह से आपने इसको, इसकी जो चौड़ाई है वो चार इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। पत्ती को ऊपर नीचे रख के आप इसकी अब डिज़ाइनिंग करें। जितना आपने अगर अपने ट्राउज़र पर डिज़ाइन तैयार करना है तो उसका भी इसी तरह से पैटर्न तैयार होगा कि आप अपने डिज़ाइनिंग तैयार कर लें। अब हम इसके अंदर एक और पत्ती ऐड करेंगे, थोड़ा सा जाली वाला डिज़ाइन जो है वो गहराई का गहराई से तैयार करने के लिए। इसी तरह से सबके अंदर आप इस तरह पट्टी अटैच करते जाएं, छोटी छोटी पत्ती जो है वो आप तैयार करते जाएं। अब हम इसकी बेस बनाने के लिए अपना अड़ेब कपड़ा लेंगे। इसको फोल्ड करके देखें आपको पैमाइश कितनी चाहिए, कितने इंच की आपको पाइपिंग चाहिए। बारीक पाइपिंग जो होगी ज़्यादा बेहतर होगी, जितनी आप इसको बारीक तैयार कर सकते हैं। इसको फोल्ड करें और एक इंच के मार्जिन पर इसको मशीन से स्टिच करें। ये आपको थोड़ा सा शॉर्ट सा पैटर्न दिखाया गया है कि किस तरह से मगज़ी फोल्ड करके एक इंच के पैर पर सिलाई लगाई जाती है। अब इसको जब आप सीधा करेंगे तो कुछ इस तरह की शक्ल नज़र आएगी। हमारी डोरी पाइपिंग रेडी है। अब अपना कागज़ का जो पैटर्न रेडी किया हम उसको लेंगे, उसके ऊपर इस तरह से अपनी पत्ती को अटैच करेंगे। हम फोल्ड करके देखेंगे हमें कितनी पट्टी चाहिए। हमें आठ इंच की मगज़ी तैयार करनी है। सारे पीसेस हम आठ इंच के मुताबिक उतार लेंगे। अगर खींच कर लगाएंगे तो आपकी ये आठ इंच की रेडी होगी, नहीं तो अदरवाइज़ ये नाइन इंच पर भी डोरी थोड़ी जा सकती है। आप ज़्यादा बड़ी डोरी काटेंगे तो ज़्यादा बेहतर है।
फ़र्स्ट टाइम बनाने के लिए आप डोरी को ज्वाइन रहने दें। अब किस तरह से हम इसको अटैच करने लगे हैं आप देखें। सबसे मेन बात यह है कि आप अपने कागज़ को, मैंने सिंगल कागज़ पे बनाया, आप इसको कागज़ को नीचे से डबल करें ताकि आपका कागज़ फटेगा नहीं। फर्स्ट टाइम जो बनाएंगे उनसे कागज़ फट जाएगा। न्यू व्यूवर्स जो हैं वो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि और इन्फॉर्मेशन वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। इसी तरह से आप इसको गोल घुमाकर गुलाई में इसकी शेप देते जाएं आहिस्ता आहिस्ता और आपकी पत्ती रेडी हो जाएगी। जब ये एक पत्ती पूरी रेडी हो जाएगी तो आप इसको डोरी को कट करें, फिर इसी तरह से दूसरी डोरी तैयार करें। मेरे चैनल पे और भी इसी तरह की वीडियो रेडी की गई हैं। ट्राउज़र कटिंग ईद के लिए स्पेशल डिज़ाइनिंग तैयार किए गए हैं। टिश्यू पर डिज़ाइनिंग एक कट से पजामा रेडी किया गया है। चैनल का विज़िट करें ताकि इसमें और भी इंफॉर्मेशन वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। इसी तरह से आप दूसरी पट्टी इस पर अटैच करेंगे। उसी स्टाइल से आप इसको आहिस्ता आहिस्ता घुमाते जाएं और अपनी पत्ती को रेडी करते जाएं। ऐसे आप कंप्लीट अपना पैटर्न रेडी कर लें। स्लीव्स का रेडी करना चाहते हैं और ट्राउज़र का भी इसी तरह से अपनी कमीज़ के जो नीचे दामन है उसका भी इसी तरह से रेडी कर सकते हैं आप। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। आपको जाली का डिज़ाइन दिखाने के लिए थोड़ा सा ये लॉन्ग तैयार किया गया है। ये किस तरह से हम इसको मूव करते जा रहे हैं और यहाँ आकर हम इसको कट कर देंगे। अब ये हमारा पैटर्न आप इसको कंप्लीट रेडी करें और ये हमारा रेडी है। देखें ज़रा कितना खूबसूरत और डिज़ाइनिंग वाली जाली आपको नज़र आ गई है। अब ऐसे ही हमने एक पट्टी रेडी करनी है उसके बराबर की। अब आपको sleeve के साथ अटैच करके दिखाते हैं। तीन इंच की पट्टी है और चौड़ाई आप, लंबाई आप अपने बाजू की स्लीव्स की अकॉर्डिंग देखें। अगर आपने बेल बनाने हैं या शॉर्ट बनाने हैं।
अपने बाजू को सीधा रखें, पैटर्न को अंदर की तरफ फोल्ड करें। अब ये पट्टी उल्टी ऊपर की साइड पर रखें, तीनों को इकट्ठा आपने स्टिच कर देना। ये आपका पूरी स्लीव्स जो है ऊपर से जो हमने दो इंच की पट्टी अटैच की है वो हमारी स्टिच हो चुकी है। इसको पट्टी को अब हम सीधा करते हैं। इस तरह से पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। आपको डिज़ाइनिंग भी सीधी करके दिखाते हैं। देखें इस तरह से जब आप इसको सीधा करेंगे ये कुछ इस तरह से शक्ल नज़र आएगी। हमारा sleeve जो है वो उसके साथ अटैच हो चुका है, लेकिन उल्टी साइड पर हम इसकी फिनिशिंग करेंगे। आप इसको फोल्ड करें, फोल्ड करके इसकी एक और इसको स्टिच करें। कपड़े को एक और दफ़ा आपने अच्छी तरह से दो इंच के मार्जिन रख के इसको स्टिच करना है। सिंपल जैसे हम अपनी बाजू को मोड़ते हैं हाफ इंच के लिए, इसी तरह से इसको भी आपने मोड़ के एक स्टिच कर देना है। अब हम इसके कागज़ को उतारेंगे। आपका डिज़ाइन बिल्कुल इसी तरह रहेगा नीचे से। कागज़ को उतारने का तरीक़ाकार कुछ इस तरह से है कि आप अगर इसको पानी के साथ उतारेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। थोड़ा से आप इसको थोड़ा थोड़ा करके आप इसको उतारते जाएं और आपके नीचे से जाली वाला डिज़ाइन जो है वो नज़र आता जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता उतारिएगा ताकि आपकी जो सिलाई है वो टूटने ना पाए। अब हम इसको नरम कर देते हैं शावर करके। ये बहुत ही आसानी से आराम से उतर गया है। ये आपको रिव्यू दिखाया जा रहा है स्लीव्स का। इस तरह की और न्यू डिज़ाइनिंग के लिए हमारे चैनल का विज़िट करें। Thanks for watching.